मैं Madhu Chaudhary associate professor in government Lohia college Churu. Cytology के व्याख्यानों की श्रृंखला में आज हम virus पर चर्चा शुरू कर रहे हैं। Virus जैसा कि हम जानते हैं, सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी माने जाते हैं। जब ये किसी सजीव कोशिका से बाहर रहते हैं, लाइव सेल से बाहर होते हैं, तो ये निर्जीव की तरह बिहेव करते हैं और जब ये होस्ट सेल के अंदर होते हैं, एक लाइव सेल के अंदर होते हैं, तब ये सजीव की तरह बिहेव करते हैं। यानी इनका जो गुणन है या इनके नंबर का इंक्रीज होना, वो कभी भी होस्ट सेल के बाहर नहीं होता। इनका मल्टीप्लिकेशन या गुणन हमेशा लाइव होस्ट सेल में एंटर करने के बाद शुरू होता है। किसी भी virus में जो सामान्य संरचना हम देखते हैं तो इसमें न्यूक्लिक एसिड्स होते हैं और उसके चारों ओर एक कैप्सिड का खोल होता है। Virus शब्द जो आया है लैटिन भाषा से आया है और इसका मतलब होता है टॉक्सिक फ्लूइड। 1850 तक जब लुइस पाश्चर और रॉबर्ट कॉक कई रोगों के बारे में अपनी जो खोज है उनको जारी रखे हुए थे, जैसे कि पॉक्स, येलो फीवर और फ्लू, तो उनका क्या रीज़न है, किस कारण से वो रोग हो रहे हैं, इसकी जानकारी तब तक निश्चित रूप से प्राप्त नहीं हुई थी। 1850 के बाद, क्योंकि उससे पहले ऐसा माना जाता था कि रोगाणु या कहें कि सूक्ष्म जीव जिनके कारण रोग पैदा होते हैं वो जीवाणु हैं और हम इनको माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रोब्स और पैथोजेंस बोलते थे और ऐसा माना जाता था कि सबसे सूक्ष्म जो जीव हैं वो बैक्टीरिया ही हैं। लेकिन virus की खोज के बाद ये माना गया कि बैक्टीरिया से भी सूक्ष्म पैथोजेंस हैं, रोगाणु हैं, जिनके कारण बीमारियाँ फैलती हैं और वो virus थे। Virus किसी भी कोशिका की परिभाषा के अंतर्गत परिभाषित नहीं किए जा सकते, क्योंकि जो सेल थ्योरी के अकॉर्डिंग हम कोशिका को परिभाषित करते हैं उसके अनुसार एक न्यूक्लियस होना चाहिए सेंटर में, उसके चारों ओर साइटोप्लाज्म और प्लाज्मा मेम्ब्रेन उनको कवर करी होनी चाहिए। मतलब एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन होनी चाहिए, एक झिल्ली होनी चाहिए जो साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस को चारों ओर से घेर कर रखती है। और जब हम virus की बात करते हैं तो ऐसी कोई संरचना नहीं होती, यहाँ पर एक साधारण प्रोटीन का खोल होता है और उसके बीच में न्यूक्लिक एसिड्स सुरक्षित होते हैं।
Virus के कारण कई तरह के रोग हैं, वेल नोन हैं, जो अब हम जानते हैं, जैसे एड्स, अभी कोरोना जो फैला हुआ है वो भी virus के कारण ही है। इसे हम जो कोरोना virus है उसका एक अलग स्ट्रेन मानते हैं। इससे पहले सार्स कोरोना virus के कारण ही फैलने वाला था, ये अलग तरह का स्ट्रेन है जिसको हम कोविड नाइन्टीन हमने नाम दिया है। उसके अलावा flu, dengue, hepatitis, mumps, rabies, polio, ये सारी की सारी जो बीमारियां वो virus जनित हैं या virus के कारण होती हैं। जनरल introduction अगर हम virus का देखें तो बार्डेन के अनुसार जो virus हैं वो ऑब्लिगेट पैरासाइट्स होते हैं जिनका साइज 200 मिली माइक्रोन से छोटा होता है। ल्यूरिया के अनुसार ये अति सूक्ष्म काय हैं जो किसी भी स्पेसिफिक जो लाइव होस्ट सेल है उसमें एंटर करने के बाद में प्रजनन करने की क्षमता रखती है। यहाँ हम प्रजनन शब्द ल्यूरिया के अकॉर्डिंग काम में ले रहे हैं, जबकि हाँ, प्रजनन जैसा कोई भी प्रोसेस virus में नहीं पाया जाता, वहाँ गुणन होता है, क्योंकि वहाँ रिप्रोडक्शन हम उसको नहीं बोलते, हम कहते हैं मल्टीप्लाई करते हैं वो। फंग और वेगनेल के अनुसार ये मॉर्बिड पॉइजन्स हैं जो संक्रामक रोगों के माध्यम के रूप में संचारण की क्रिया करने के लिए उत्तरदायी होते हैं। लॉफ के अनुसार ये एंडोपैरासाइट्स हैं जिनमें संक्रमण की क्षमता उपस्थित होती है। ये जो न्यूक्लिक एसिड है उस न्यूक्लिक एसिड के बने होते हैं या न्यूक्लिक एसिड इनके सेंटर में होता है और वृद्धि के दौरान जो इनका न्यूक्लिक एसिड है वो ही मल्टीप्लाई करता है। ये स्वयं वृद्धि और किसी भी तरह के द्विविभाजन यानी बाइनरी फिशन में, बाइनरी फिशन को करने में स्वतंत्र रूप से असमर्थ होते हैं। स्टैनले ने विषाणु की प्रकृति और संरचना पर काफ़ी कार्य किया, इन्हें क्रिस्टलीय रूप से प्राप्त किया और इनके गुणों का अध्ययन किया। स्टैनले के अनुसार virus स्व उत्प्रेरक प्रकार के प्रोटीन होते हैं जो केवल सजीव कोशिकाओं में रहकर ही गुणन कर सकते हैं। स्टैनले को अपने इस कार्य के लिए नोबेल प्राइज प्राप्त हुआ। जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ virus, विषाणु अनिवार्यतः अकोशीय जंतुओं की श्रेणी में नहीं रखे जा सकते क्योंकि ये कोशिका की जो परिभाषा है उसके अंतर्गत नहीं आते, उसे परिपूर्ण नहीं करते, इसलिए जो सामान्य कोशिकीय संगठन है उनमें इनको नहीं रखा जाता। विषाणुओं में जो न्यूक्लिक एसिड है वो डीएनए या आरएनए किसी भी एक प्रकार का पाया जाता है एक समय में, किसी भी मतलब अर्थात जो virus है उसमें न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है, या तो वो डीएनए होगा या आरएनए होगा।
ये ऑब्लिगेटरी एंडोपैरासाइट्स होते हैं, जिनमें प्रोटीन और जो न्यूक्लिक एसिड है इसका, उसके सिंथेसिस के लिए किसी भी प्रकार के कोई एंजाइम नहीं होते। इन सारी क्रियाओं के लिए जो होस्ट सेल की सिंथेसिस बायो, बायोलॉजिकल रिएक्शंस होती हैं, उन्हीं के ऊपर ये डिपेंड करते हैं। इनमें मल्टीप्लाई बहुत ही जटिल क्रियाओं द्वारा होता है और बाइनरी फिशन इसमें नहीं पाया जाता। इन पर प्रतिजैविक औषधियों का यानी एंटीबायोटिक ड्रग्स का कोई इफेक्ट नहीं होता। इन्हें कृत्रिम कार्बनिक पदार्थों पर नहीं उगाया जा सकता, यानी ये आर्टिफिशियल ऑर्गेनिक मैटर पर नहीं ग्रो किए जा सकते। ये अति सूक्ष्मदर्शिक होते हैं, बहुत ही माइक्रो साइज के होते हैं और इनको सिर्फ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के द्वारा ही देखा जा सकता है। सबसे छोटा virus point zero zero two micrometer diameter का या व्यास का होता है और सबसे बड़ा लगभग पॉइंट एट माइक्रोमीटर साइज का होता है। विषाणु न्यूक्लियोप्रोटीन के बने होते हैं, जिनमें बाहर प्रोटीन का आवरण जिसे हम कैप्सिड कहते हैं वो होता है और उसके सेंटर पार्ट में न्यूक्लिक एसिड होता है जिसको कैप्सिड घेरे हुए होता है। सेंट्रल पार्ट को हम सेंट्रल कोर कहते हैं। विषाणु बहुत सूक्ष्म होने के कारण, बहुत छोटे आकार के होने के कारण जो फिल्टर्स हैं उनसे छाने जा सकते हैं और ये जो जीवाणु या बैक्टीरिया हम जिसको ऑलरेडी हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहते हैं, उनके अंदर एंटर करके भी मल्टीप्लाई करने की क्षमता रखते हैं। ये संक्रमित पदार्थों से दूसरे जो हेल्दी होस्ट सेल्स हैं उनमें आसानी से जितने भी एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं, हवा और पानी और दूसरे जो भी मिट्टी और क्या कहते हैं फूड, इन सब के द्वारा, ये सारे माध्यमों के द्वारा ये स्प्रेड हो जाते हैं दूसरे जो हेल्दी सेल्स हैं उनमें, और वहाँ इन्फेक्शन इन्फेक्शन फैलाने की क्षमता रखते हैं। ये इतने अधिक प्रभावी होते हैं कि बहुत स्मॉल क्वांटिटी में भी अगर ये होस्ट सेल में एंटर करते हैं तो भी इनके द्वारा इन्फेक्शन फैलाया जा सकता है। ये क्रिस्टल अवस्था में प्राप्त किए जा सकते हैं और ये होस्ट स्पेसिफिक होते हैं, यानी पोषक विशिष्ट होते हैं, और इसीलिए ये आनुवंशिक स्तर की परिजीविता प्रकट करते हैं। ये स्वतंत्र अवस्था में अगर रहते हैं तो इनएक्टिव होते हैं। ज़्यादातर ये रॉड शेप होते हैं और ग्रेन्युलर शेप के होते हैं। विषाणु अत्यधिक तापमान पर भी जीवित बने रहते हैं, हाई टेम्परेचर का इनके ऊपर ज़्यादा प्रभाव नहीं होता है। इवन जो सूरज के विकिरण हैं उनका भी इनके ऊपर कोई प्रभाव नहीं होता। ये एसीटोन, इथाइल अल्कोहल जैसे जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, उनके द्वारा अवरोपित किए जा सकते हैं। होस्ट सेल के बाहर जब ये स्वतंत्र रूप से रहते हैं नेचर में, तब हम इनको वीरियॉन्स कहते हैं। बायोलॉजिकल स्टेटस ऑफ Viruses या विषाणुओं का जैविक स्तर, तो जैसा हम मानते हैं कि इनको हम सजीव की श्रेणी में भी नहीं रख सकते, हम इनको निर्जीव की श्रेणी में भी नहीं रख सकते, तो इनका जो बायोलॉजिकल स्टेटस है उसको निर्धारित करने के लिए अलग-अलग साइंटिस्ट के द्वारा अलग-अलग तरह के अपने व्यू दिए गए। जो वायरोलॉजिस्ट हैं, विषाणुविज्ञ, वो इन्हें सजीव सूक्ष्म जीव यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म मानते हैं, लाइव माइक्रो ऑर्गेनिज्म। और जो रासायनिक हैं, जो यानी केमिकल साइंस से जुड़े जो लोग हैं, वो इन्हें अणुओं की श्रेणी में रखते हैं। वास्तव में जीवों के सामान्य जैविक गुणों का पूर्ण समावेश इनमें नहीं होता, किंतु मात्र ये निर्जीव अणु भी नहीं होते, मतलब इनमें मल्टीप्लिकेशन तो होता है, इसलिए हम इन्हें निर्जीव भी नहीं कह सकते, लेकिन ये सजीव की तरह भी बिहेव नहीं करते क्योंकि इनमें ग्रोथ नहीं पाई जाती, इनमें मूवमेंट नहीं होता। तो जो सजीवों के लक्षण हैं, रेस्पिरेशन, वो सब इनमें नहीं पाए जाते, लेकिन क्योंकि ये मल्टीप्लाई कर सकते हैं, अपनी जैसा रूप ये दूसरा तैयार कर सकते हैं, इसलिए हम इनको निर्जीव भी नहीं कह सकते। तो इसीलिए क्योंकि दोनों के बीच का इनको दर्जा फिर दिया गया, तो इनके स्तर को स्व स्तर का दर्जा देते हुए लॉफ ने कहा कि विषाणु को विषाणु ही रहने दिया जाए, विषाणु विषाणु ही है, यानी Virus Virus ही है। इन्हें सजीव और निर्जीव के मध्य की कड़ी भी कहा गया। हम विषाणुओं के जंतुओं एवं पौधों पर हानिकारक प्रभाव उत्पन्न करने के कारण सूक्ष्म जीवों के साथ ही, जिन्हें हम बैक्टीरिया कहते हैं, उन्हीं के साथ हम इनको स्टडी करते हैं एज पैथोजन। इन्हें जीवाणु, माइकोप्लाज्मा, रिक्टिएसी, क्लेमिडो आदि के विभिन्न समूहों में भी रखा जाता है। अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग साइंटिस्ट ने इसको अलग-अलग तरह से इनको क्लासिफाई किया। गेरर और श्रैम के अनुसार ये सजीव रसायन है जो संक्रमण करके गुणन करने यानी मल्टीप्लाई करने की और श्रृंखला बनाने की क्षमता रखते हैं, उसमें समर्थ होते हैं। ये जंतुओं में कैंसर जैसे भयंकर रोग भी उत्पन्न करते हैं।
Then morphology of viruses. सामान्य जो virus हैं वो 10 से 300 मिली माइक्रोन डायमीटर के हो सकते हैं। जो पॉक्स virus है ये कुछ बड़े आकार के होते हैं, किंतु पैर और मुख के रोग उत्पन्न करने वाले जो virus हैं उनका आकार छोटा होता है, वो 20 नैनोमीटर तक साइज के होते हैं। विषाणुओं के साइज को ज्ञात करने के लिए सामान्य जंतुओं से भिन्न विधियां काम में ली जाती हैं, क्योंकि इनका साइज बहुत छोटा है तो इनका, इनको अलग करने का प्रोसेस भी थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है। तो विभिन्न आप जो इनको अलग करने के लिए जो हम यूज़ करते हैं उसमें ब्रेकफेल्ड और पोर्सिलिन फिल्टर्स हम यूज़ करते हैं अलग-अलग साइज़ के, अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन का यूज़ करते हैं और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप को यूज़ किया जाता है। विषाणुओं को आकृति के आधार पर हम दो समूहों में विभाजित करते हैं, आइसोडायमेट्रिक Viruses और एनआइसोडायमेट्रिक Viruses। आइसोडायमेट्रिक Viruses गोलाकार आकृति के होते हैं। इसके अलावा इनकी आकृति को हम पॉलीहेड्रल symmetry और आइकोसोहेड्रल symmetry यानी धन समिति और बहुतलीय समिति के रूप में भी जानते हैं। ये 17 से 60 मिली, मिली माइक्रोन साइज के होते हैं और इनके एग्जाम्पल हैं तंबाकू मोज़ेक virus जो लगभग 17 मिली माइक्रोन साइज का होता है। उसके अलावा रस भरी लिटिंग स्पॉट virus जो 20 से 25 माइक्रो मिली माइक्रोन साइज के होते हैं और टमाटर का काले भूरे धब्बे उत्पन्न करने वाला virus जो 20 से 30 मिली माइक्रोन साइज का होता है। उसके अलावा जो एनआइसोडायमेट्रिक Viruses होते हैं उनकी संरचना के आधार पर फिर हम इनको क्लासिफाई करते हैं rod shape, rigid rod shape और इलास्टिक थ्रेड लाइक Viruses। तो जो रॉड शेप virus हैं ये छोटे होते हैं और रॉड शेप होते हैं, 60 मिली माइक्रोन लंबे और 18 मिली माइक्रोन चौड़े साइज़ के जो virus हैं उनको हम रॉड शेप में रखते हैं। इसका एग्जाम्पल है मोज़ेक virus. और जो रिजिड रॉड शेप virus हैं ये कंपैरेटिवली थोड़े लंबे होते हैं, तो 300 मिली माइक्रोन इनकी लंबाई और 15 मिली माइक्रोन इनकी चौड़ाई होती है। और इसका एग्जाम्पल है टीएमवी यानी तंबाकू मोज़ेक virus. और तंबाकू रिटेल virus एक सौ पिचासी मिली माइक्रोन लेंथ और 25 मिली माइक्रोन इसकी विड्थ या चौड़ाई। जौ का रेखित virus जिसकी 130 मिली माइक्रोन लंबाई और 20 मिली माइक्रोन चौड़ाई। इसके अलावा जो थर्ड है वो है इलास्टिक थ्रेड लाइक virus. ये और भी ज़्यादा लंबे होते हैं तो लेंथ जैसे जैसे बढ़ती जाती है, हम इसको अलग अलग रूप में क्लासीफाई करते हैं। जो सबसे कम लेंथ है वो रॉड शेप, then थोड़ा ज़्यादा लेंथ है तो रिजिड रॉड शेप, और जब लंबाई काफ़ी ज़्यादा होती है तो उनको कहते हैं इलास्टिक थ्रेड लाइक। ये अधिक लंबे और कम चौड़ाई के होते हैं तो 700 मिली माइक्रोन इनकी लेंथ है 700 से 1250 मिली माइक्रोन और 10 से 14 मिली माइक्रोन इनकी चौड़ाई होती है। इसका एग्जाम्पल है गेहूं का रेखित मोज़ाइक virus जो 40 बाई 700 मिली माइक्रोन साइज का होता है। चुकंदर का मोज़ाइक virus जो 12 into seven hundred thirty milli micron size का होता है। चुकंदर का पीला mosaic virus, yellow mosaic virus जो 15 multiply by 1250 milli micron size का होता है और ज्वार का लाल रेखित विषाणु जो 12 multiply by 750 milli micron size का होता है। विषाणुओं की संरचना और उनकी जो आकृति है, structure and shape of viruses. तो जो virus है उसके सेंटर पार्ट में न्यूक्लिक एसिड होता है जिसको हम सेंट्रल कोर बोलते हैं, और इसी में इसके सारे के सारे जो आनुवंशिक लक्षण हैं या इसको कहें इसकी जो इनहेरिटेंस है या इसके हेरिट जेनेटिक कैरेक्टर्स, वो सबके सब इस न्यूक्लिक एसिड के द्वारा ही निर्धारित किए जाते हैं। इसके चारों ओर एक कोट होता है, एक कवर होता है जिसको हम कैप्सिड बोलते हैं, और इसके द्वारा ये सराउंड रहता है। जो सेंट्रल न्यूक्लिक एसिड हैं उन्हें और साथ में कैप्सिड, इस पूरी संरचना को हम न्यूक्लियो कैप्सिड बोलते हैं। जो कैप्सिड है उसका जो मेन फंक्शन है वो है न्यूक्लिक एसिड को प्रोटेक्ट करना, और अगर ये न्यूक्लिक एसिड प्रोटेक्ट रहता है तो ये एक्टिव रहता है, और अगर न्यूक्लिक एसिड को न्यूक्लियेजेस द्वारा नष्ट कर दिया जाए तो virus को समाप्त किया जा सकता है। तो कैप्सिड का ही मेन काम है कि वो virus को प्रोटेक्ट करे, और अगर कैप, कैप्सिड को नष्ट कर दिया जाए तो हम virus को कंट्रोल कर सकते हैं। कैप्सिड अनेक सूक्ष्म इकाइयों यानी जो माइक्रो सब यूनिट्स हैं उनका बना होता है, जिनको हम कैप्सोमियर्स कहते हैं। और ये जो कैप्सोमियर्स होते हैं ये पॉलीपेप्टाइड से बने होते हैं। तो जैसे हम यहाँ पर इसकी संरचना देख रहे हैं, यहाँ जैसा हम देख रहे हैं, ये कैप्सिड है और ये न्यूक्लिक एसिड है। ये जो कैप्सिड है, ये कैप्सिड बना होता है, ये कैप्सिड बना होता है कैप्सोमियर्स का। और कैप्सोमियर्स, ये कैप्सोमियर्स हैं, कैप्सोमियर्स बने होते हैं पेंटामेरस और हेक्सामेरस स्ट्रक्चर से। ये पेंटामेरस और हेक्सामेरस स्ट्रक्चर्स जो होती हैं, ये बनी होती हैं मोनोमर्स से और मोनोमर्स बने होते हैं पॉलीपेप्टाइड से। हम दूसरी तरह अगर इसे देखें तो हम ऐसे देख सकते हैं कि जो इसकी सबसे छोटी यूनिट है वो है पॉलीपेप्टाइड। पॉलीपेप्टाइड मिलकर बनाते हैं मोनोमर्स और ये जो मोनोमर्स हैं, ये मोनोमर्स मिलकर बनाते हैं पेंटामर्स और हेक्सामर्स। ये पेंटामर्स और हेक्सामर्स मिलकर बनाते हैं कैप्सोमियर्स, ये कैप्सोमियर्स और ये कैप्सोमियर्स सबके सब कंबाइंडली ये बनाते हैं कैप्सिड। और जो कैप्सिड है वो कैप्सिड यहाँ कोट बनाता है या कवर बनाता है न्यूक्लिक एसिड को सुरक्षित रखने के लिए ये न्यूक्लिक एसिड। और कभी-कभी इसके ऊपर बाहर एक Envelope बनाया पाया जाता है जिसमें लिपिड इन्वॉल्व होता है। तो हम इन्हें इस प्रकार के जिनमें Envelope होते हैं लिपिड के, उनको क्योंकि उसमें लिपिड है तो हम उनको लाइपोवायरसेस भी बोलते हैं। और बहुत सारे ऐसे virus भी होते हैं जिनमें इस तरह का कोई भी Envelope नहीं पाया जाता, तो इनको हम नेक्ड Viruses बोलते हैं। ऐसे भी होते हैं जिनके ऊपर Envelope होता है, एनवलप्ड virus हैं, और वो जिनके ऊपर नहीं है वो नेक्ड Viruses है। कैप्सिड के द्वारा ही विषाणु जो होस्ट सेल है उसकी सतह पर संलग्न होते हैं और अंदर एंटर करते हैं। ये सारा काम भी कैप्सिड का होता है। Envelope कुछ स्तनधारी यानी मैमल्स में वीरियन एनवलप्ड या कहें कैप्सिड युक्त होते हैं और सॉरी आवरण युक्त होते हैं जो कैप्सिड के बाहर की परत होती है। तो वो virus जो आवरण युक्त होते हैं उनको हम एनवलप्ड और वो जो आवरण रहित होते हैं उनको नेक्ड virus कहते हैं। सामान्यतः पोषक कोशिका जो होस्ट सेल है उसकी झिल्ली लिपिड और प्रोटीन से बनी होती है।
तो जैसा हम पूर्व में देख चुके हैं कि जो virus जिनमें Envelope पाया जाता है, क्योंकि उसमें लिपिड इन्वॉल्व रहता है तो इसलिए हम उनको लाइपोवायरसेस कहते हैं। हम यहाँ पर देख रहे हैं नेक्ड Viruses और Envelope Viruses. तो ये नेक्ड Viruses हैं, इसमें पोलियो virus और बैक्टीरियोफेज virus है। जो एनवेलप्ड virus हैं, उसमें हर्पीज virus और इन्फ्लुएंजा virus है और वैक्सीनिया virus है। आइकोसोहेड्रल और हेलिकल दोनों तरह की जो symmetry के virus हैं वो नेक्ड भी हो सकते हैं और एनवेलप्ड भी हो सकते हैं। जो Envelope है उसकी मोटाई 100 से 150 एंगस्ट्रॉम सामान्यतः पाई जाती है और इनमें एंटीजेनिक प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। रेबीज के जो virus हैं उनका शेप बुलेट के आकार का होता है और जो पॉक्स virus हैं उनकी आकृति ब्रिक यानी ईंट के समान होती है। जो बैक्टीरियोफेज virus हैं उनकी आकृति कंपैरेटिवली जटिल यानी कॉम्प्लेक्स symmetry होती है। symmetry या सममिति के आधार पर अगर हम देखें तो virus तीन प्रकार के होते हैं, क्यूबिक symmetry, helical symmetry और कॉम्प्लेक्स symmetry. जो क्यूबिक symmetry है, जिसको हमने आइसोडायमेट्रिक शेप भी कहा और जिसको हम आइकोसोहेड्रल या पॉलीहेड्रल symmetry भी कहते हैं, ये सबसे ज़्यादा स्थिर मानी जाती है। इस संरचना में जैसा हम यहाँ देख रहे हैं, ये एनवेलप्ड सेल है और ये कैप्सिड है और ये न्यूक्लिक एसिड है इसका। तो जो इसका कैप्सिड है, इस कैप्सिड में यहाँ पर ट्वेल्व, इसके ये स्पेसिफिक स्ट्रक्चर है कि इसमें ट्वेंटी फेसेट्स पाए जाते हैं। इसको काउंट करो, तीन ऊपर, दो नीचे, पाँच और पाँच ये दस, और इसके अपोजिट साइड में दस और होते हैं। तो ट्वेंटी फेसेट्स इसमें होते हैं और ट्वेल्व इसमें कॉर्नर्स होते हैं। हम यहाँ काउंट करें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और दूसरे साइड होंगे दस ग्यारह और बारह। तो बारह इसमें अपोजिट साइड में जो हम काउंट करेंगे वो ये तीन कॉर्नर्स होंगे सिर्फ। तो बारह इसमें कॉर्नर्स रहते हैं और ट्वेंटी इसमें फैसेट्स होते हैं। इसका जो सेंट्रल होलो स्पेस है या जिसको हम सेंट्रल कोर बोलते हैं, ये फोर्टी एंगस्ट्रॉम का होता है और इसमें न्यूक्लिक एसिड रहता है। इस प्रकार ये जो कैप्सिड है इस सेंट्रल कोर को और न्यूक्लिक एसिड को सराउंड किए होता है और सुरक्षित रखता है न्यूक्लिक एसिड को। ये स्ट्रक्चर है जो क्यूबिक सिमेट्री होती है या आइकोसोहेड्रल शेप है इसकी। हेलिकल symmetry में हम देखते हैं कि रॉड शेप स्ट्रक्चर रहता है इसका। अब रॉड शेप में रॉड शेप हो सकता है, रिजिड रॉड शेप हो सकता है और इलास्टिक थ्रेड लाइक होता है। ये तीनों तरह के जो स्ट्रक्चर्स हैं इनको हम हेलिकल symmetry में रखते हैं। तो हेलिकल symmetry में जैसा हम यहाँ देख रहे हैं ये एक रॉड शेप स्ट्रक्चर है और इसके बीच में यहाँ पर सेंट्रल ल्यूमेन होता है। ये ट्वेंटी एंगस्ट्रॉम साइज का सेंट्रल ल्यूमेन है और इस सेंट्रल ल्यूमेन में ये न्यूक्लिक एसिड है, ये स्पाइरली अरेंज न्यूक्लिक एसिड है, आरएनए है यहाँ पर। ये कैप्सिड, ये कैप्सिड है इसका और ये जो हम देख रहे हैं ये कैप्सोमियर्स हैं, ये कैप्सोमियर्स हैं और ये इसका सेंट्रल कोर है। एक सब यूनिट इसकी हम ये देख रहे हैं। तो इस तरह का जो virus है इसको हम बोलते हैं ये हेलिकल सिमेट्रिकल virus है। इसमें जो कैप्सोमियर्स के यूनिट हैं वो दो हज़ार एक सौ तीस सब यूनिट्स पाए जाते हैं, जो इस न्यूक्लिक एसिड, जो स्पाइरली अरेंज न्यूक्लिक एसिड है, इसको सुरक्षित रखते हैं, इसको सराउंड करके रखते हैं। Then complex या जटिल symmetry, कॉम्प्लेक्स symmetry में बैक्टीरियोफेज virus आते हैं। यहाँ एक हेड पार्ट होता है, उस हेड पार्ट से ये स्टॉक या नेक पार्ट जुड़ा होता है। फिर उसके नीचे यहाँ ये बेसल प्लेट होती है, जिस बेसल प्लेट से टेल फिलामेंट निकले होते हैं। ये जो बेसल प्लेट है ये हेक्सागोनल शेप में होती है और इस बेसल प्लेट से नीचे ये स्पाइक्स लगे होते हैं जो होस्ट सेल के साथ अटैच होने में इसको हेल्प करते हैं। उसी तरह जो टेल फिलामेंट्स हैं या टेल फाइबर्स हैं, ये टेल फाइबर्स के जो टिप हैं, इन टिप्स के ऊपर यहाँ पर लाइटिक एंजाइम्स बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में लगे होते हैं, जो होस्ट सेल की जो सरफेस है उसको ड्रिल करने में हेल्प करते हैं, उसको डिस्ट्रॉय करने में हेल्प करते हैं, जो जिससे कि जो न्यूक्लिक एसिड है उसको इंजेक्ट किया जा सके होस्ट सेल के अंदर। तो इस तरह की जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है ये पाई जाती है बैक्टीरियोफेज Virus में और हम इसको कहते हैं complex symmetrical Viruses। Nucleic acid जो Virus में पाए जाते हैं वो दोनों प्रकार के होते हैं, डीएनए और आरएनए। यहाँ Virus में डीएनए के अलावा आरएनए भी जेनेटिक मटेरियल के रूप में पाया जाता है, जो जनरल है, जनरली दूसरे जो लाइव सेल्स हैं या लाइव ऑर्गेनिज्म हैं उन सब में आरएनए को हम जेनेटिक मटेरियल के रूप में नहीं देखते, वहाँ सिर्फ डीएनए आनुवंशिक पदार्थ के रूप में पाया जाता है। तो हम सामान्यतः क्योंकि आरएनए एक जेनेटिक मटेरियल या आनुवंशिक पदार्थ नहीं है, तो ये एक स्पेसिफिक फीचर हो जाता है कि Viruses में हम देखते हैं कि डीएनए और आरएनए दोनों ही आनुवंशिक पदार्थ के रूप में या जेनेटिक मटेरियल के रूप में अलग-अलग Virus में हो सकते हैं। इसमें जो न्यूक्लिक एसिड्स हैं वो चार प्रकार के हो सकते हैं, single strand DNA, double strand DNA, single strand RNA और डबल स्ट्रैंड आरएनए। जो आरएनए, जो आरएनए पाए जाते हैं ये दो प्रकार के होते हैं यहाँ पर, एक जो प्लस एसएसआरएनए है और सिंगल स्ट्रैंड आरएनए, और दूसरे जो माइनस आरएनए है। जो प्लस आरएनए होते हैं वो सीधे प्रोटीन का सिंथेसिस करते हैं, और जो माइनस आरएनए होते हैं वो एमआरएनए को पहले फॉर्म करते हैं, मतलब ये आरएनए से पहले एमआरएनए कॉपी किया जाता है, फिर उसके बाद में प्रोटीन का सिंथेसिस होता है। तो जो प्लस आरएनए है वो डायरेक्ट एमआरएनए की तरह बिहेव करेंगे और सीधा प्रोटीन का संश्लेषण करेंगे, और जो माइनस आरएनए है वो माइनस आरएनए जैसे डीएनए एमआरएनए को फॉर्म करता है, ये उस तरह, अ, फंक्शन करेंगे और पहले एमआरएनए बनेगा और एमआरएनए से फिर प्रोटीन का सिंथेसिस किया जाएगा जो माइनस टाइप के आरएनए उनमें। तो अलग-अलग तरह के दो तरह के आरएनए इसमें पाए जाते हैं, प्लस और माइनस।
Virus में पाए जाने वाले प्रोटीन्स। Virus में मुख्य रूप से चार प्रकार के प्रोटीन पाए जाते हैं। न्यूक्लियोकैप्सिड के जो स्ट्रक्चरल प्रोटीन है, संरचनात्मक प्रोटीन वो, फिर कोर प्रोटीन जो डीएनए के साथ अटैच्ड रहते हैं वो प्रोटीन, फिर जो वायरल एंजाइम्स हैं या विषाण्विक जिनको हम टॉक्सिक प्रोटीन्स भी बोल सकते हैं, वो इसमें पाए जाते हैं, और दूसरे जो कोट प्रोटीन होते हैं वो पाए जाते हैं। तो चार तरह के प्रोटीन अलग अलग प्रकार से इसमें पाए जाते हैं। जो संरचनात्मक प्रोटीन है या स्ट्रक्चरल प्रोटीन है, ये न्यूक्लियोकैप्सिड भाग में पाए जाते हैं। न्यूक्लिक अम्ल को सराउंड करते हैं, उसकी प्रोटेक्शन करते हैं और जो दूसरी कोशिकाएँ हैं उनके साथ अटैच कर होने में हेल्प करते हैं और ये प्रोटोमर्स से बने होते हैं। जो सेंट्रल कोर प्रोटीन है या आंतरिक कोर प्रोटीन जिनको कहा जाता है, ये वो प्रोटीन है जो न्यूक्लिक एसिड के साथ जुड़े होते हैं। जो विषाण्विक एंजाइम्स हैं, इनमें अनेक विशिष्ट विषाण्विक एंजाइम्स जो एनिमल वायरसेज हैं स्पेशली उनमें पाए जाते हैं और ये जो उसका Envelope पार्ट होता है उस पर उपस्थित होते हैं। डबल स्ट्रैंड आरएनए विषाणुओं में या डबल स्ट्रैंड आरएनए वायरसेज में एमआरएनए का संश्लेषण करने के लिए जो एंजाइम्स होते हैं वो भी विषाण्विक एंजाइम्स कहे जाते हैं। उसके अलावा जो कोट प्रोटीन है वो ये भी स्ट्रक्चरल प्रोटीन होते हैं एक प्रकार के। तो हम देखते हैं कि इस प्रकार से अलग अलग तरह के प्रोटीन वायरसेस में पाए जाते हैं। नेक्स्ट जो व्याख्यान होगा उसमें हम बैक्टीरियोफेज Virus की संरचना और जो अलग अलग तरह के मल्टीप्लिकेशन साइकिल्स इसमें पाए जाते हैं, लाइसोजेनिक और लाइटिक साइकिल, उनके बारे में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।